हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो लेडीज़ हाफ़ जैकेट को मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है, आज इसका ये पार्ट नंबर पाँच है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बॉर्डर के बाद इसके Leftऔर राइट दोनों पार्ट में डिजाइन को सेट करना बताऊँगी कि बॉर्डर के बाद हमें इस डिजाइन को कैसे सेट करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका लेफ़्ट पार्ट है और ये इसका Right Part है। तो सबसे पहले हम इसका लेफ़्ट वाला पार्ट लेंगे और इसमें डिजाइन को सेट करेंगे। तो ये देखिए, ये जो हमारा ऊपर वाला डिजाइन है, इसको मैंने इसके पार्ट टू में बुनना बताया हुआ है। इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें तेरह के मल्टीपल फंदे लेकर और तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होते हैं, तो ये डिजाइन अच्छे से सेट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर बटन पट्टी के बाद हमारे पास सिर्फ पचास फंदे हैं। तो पचास फंदे में हम इस डिजाइन को कैसे सेट करेंगे, क्योंकि तेरह फंदे की तो ये बटन पट्टी हो गई है, सिक्सटी थ्री फंदे हमारे एक पार्ट में हैं, तो पचास फंदे बचते हैं। तो पचास फंदे में इसको कैसे सेट करेंगे, आप पूरी सिलाई को ध्यान से देखिए। छः सिलाइयों का डिजाइन है तो मैं आपको छः सिलाइयाँ इस पार्ट में बुन के दिखाऊंगी और छः सिलाइयाँ इस पार्ट में बुन के दिखाऊंगी, ताकि इस डिजाइन को सेट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पचास फंदे में कैसे सेट करना है। डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। जैसे मैं आपको यहाँ पर बुनना बताऊंगी, ठीक वैसे ही बॉर्डर कंप्लीट करने के बाद आपको ये डिजाइन यहाँ से स्टार्ट करना है। तो इस पहली सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा जो आप बॉर्डर के बाद बनाएंगे। तो पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक और ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागे को पीछे ले जाएंगे और दो फंदे सीधे बना देंगे, एक और ये दो। अब देखिए एक और ये दो, इन दो फंदे को हल्का सा लूज करेंगे, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और ये देखिए चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार। फिर से धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, इस एक फंदे को लेंगे और पलट के इसको सीधा कर देंगे। बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ रहे और दो का एक कर देंगे। तो जो फंदा यहाँ पर दो का एक करने से कम किया वो जाली से बढ़ा दिया। अब दो फंदे ये सीधे, एक और ये दो। तो ये देखिए स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने तेरह फंदे का डिजाइन बनाया है, इसी को फिर से रिपीट करेंगे। तो धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, ये देखिए एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, ये देखिए एक और ये दो। अब एक और ये दो, इन दो फंदे को लूज करेंगे, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार। अगर फ्रेंड्स आपके फंदे ज़्यादा हों तो उस हिसाब से आप फंदे का मल्टीपल कीजिए और अगर सेम फंदे से आप बनाएँगे तो आपका डिजाइन बिल्कुल सेम एडजस्ट हो जाएगा। तो ये देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को लेंगे और पलट के सीधा कर देंगे। बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। तो जो हमने तेरह फंदे का डिजाइन ये बनाया इसी को हम फिर से रिपीट करेंगे। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे ले जाएंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। ये देखिए एक और ये दो। अब दो फंदे को थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार। अब धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे। अब दो फंदे सीधे, ये देखिए एक और ये दो। अब ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक तो हमारा ये पूरा तेरह तेरह फंदे का डिजाइन सेट हो गया है। ये जो आपको इस तरह से देखिएगा, ये आपको डिजाइन दिखता है, ये पूरा डिजाइन होता है और फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक एक डिजाइन होता है। अब आगे जाकर हमें ये जो हमारा डिजाइन है इस साइड का, ये हमें आधा बनाना पड़ेगा क्योंकि आगे हमारे जो फंदे हैं वो पूरा डिजाइन बनाने के लिए नहीं बचते हैं। तो देखिए अब कैसे करेंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे, एक फंदा ये उल्टा बनाएंगे। अब जैसे हम देखिएगा यहाँ से एक फंदा उल्टा बना के यहाँ तक की जो आधी डिब्बी बनाते हैं अब ये बनाएंगे। तो एक फंदा उल्टा बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब एक और ये दो, इन दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे। अब हमने जो फंदा दो का एक किया उसको अब हम यहाँ जाली से बढ़ा देंगे। अब देखिए जो हमारी बटन पट्टी है उसके तेरह फंदे छोड़कर अगर हम ये फंदे गिनते तो हमारे पास सिर्फ पांच फंदे बचते हैं। तो पांच फंदे में तो आगे हमारी डिब्बी नहीं बनेगी क्योंकि अब हमने यहाँ आधी डिब्बी तक का डिजाइन बना लिया है। तो धागा अपनी तरफ ले आएंगे, लपेट कर इस तरह से एक जाली डाल देंगे और एक फंदा हम ये उल्टा बनाएंगे। अब यहाँ पर जो हमारे चार फंदे बच गए हैं इसमें हम इस तरह से ये छोटी सी केबल शुरू करेंगे जो कि हमारी पट्टी के इस तरह से साथ साथ जाएगी। तो इस डिजाइन में इसकी लुक भी अच्छी आएगी, यहाँ से खालीपन भी नहीं रहेगा और डिजाइन भी सेट हो जाएगा। तो जो हमारे चार फंदे बच गए उसको देखिए ये वाले दो छोड़ देंगे, दो वाले जो आगे से फंदे हैं इन दो को ऐसे लेंगे, ये दो फंदे उतार कर बैक साइड से देखिए ऐसे सिलाई पर ले लेंगे इनको और इस सिलाई वाले फंदे अब इसके आगे डाल देंगे और ये चारों फंदे ट्विस्ट करने के बाद इनको सीधा बनाएंगे। देखिए एक दो तीन और ये चार। तो यहाँ तक पचास फंदे में हमारा ये डिजाइन इस तरह से देखिए सेट हो गया है। अब बच गए हमारे पट्टी के तेरह फंदे। तो जैसे मैंने आपको बॉर्डर में पट्टी को बनाना बताया है, ठीक वैसे ही अब यहाँ पर बनाएँगे। तो देखिए ये एक फंदा उल्टा बनाने के बाद धागे को ऐसे पकड़ेंगे और फोल्ड करके अपनी तरफ ले आएँगे। जो बिना खींचने वाला धागा है उसे बैक साइड पर लेकर जाएँगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा और धागा पीछे करके एक फंदा सीधा। आगे से सिलाई डाल के इस धागे को हम ऐसे खींच देंगे। अब देखिए फिर से धागा अपनी तरफ ले आएँगे और एक फंदा हम ये उल्टा बुन देंगे। तो इसी तरह से जैसे मैंने इसके पार्ट चार में पट्टी को बुनना बताया, ऐसे ही अब हम यहाँ पर बुन रहे हैं। तो देखिए एक सीधा, एक ये उल्टा, फिर धागा पीछे और ये एक फंदा यहाँ पर सीधा। और इसे सीधा बनाने के बाद धागे को इसके आगे से पीछे की तरफ कर देंगे और इसे ऐसे खींच देंगे। और ये धागा ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए। फिर धागा अपनी तरफ ले आएँगे, एक फंदा उल्टा। अब धागे को पीछे करेंगे और फोल्ड करके अपनी तरफ इसको हम ऐसे कर लेंगे। अब ये जो हमारा खींचने वाला धागा इसको छोड़ देंगे और टाइट वाले को पकड़कर बैक साइड पर ले जाएँगे। एक सीधा, एक उल्टा और ये एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और देखिए ये जो हमारा धागा है इसको हम इसके आगे से बैक साइड पर ऐसे कर देंगे और इसे ऐसे खींच देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएँगे और लास्ट के फंदे को उल्टा बना देंगे। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर। उल्टी साइड पर जो हमारे पट्टी के फंदे हैं, जो इधर से उल्टा बनता है वो हमारा उल्टी साइड पर तो सीधा बनता है और जो सीधी साइड पर सीधा होता है वो उल्टी साइड पर उल्टा हो जाता है। तो ऐसे तो हमें ये तेरह फंदे बनाने हैं। तो ये देखिए पट्टी के मैंने ये तेरह फंदे सीधा उल्टा करके बना लिए हैं। अब आगे हमें इसको कैसे बनाना है, देखिए चार फंदे की जो हमने केबल बनाई इनको हम उल्टा बनाएँगे। तो एक, दो, तीन और ये चार। अब एक फंदा जो हमने यहाँ पर उल्टा बनाया, धागा पीछे करेंगे, उल्टी साइड पर इसे सीधा बनाएँगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएँगे और चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। यहाँ पर हमारी ये आधी डिब्बी के चार फंदे हैं। अब देखिएगा धागे को हम पीछे करेंगे। जो एक फंदा हमने इस साइड पर उल्टा बनाया, ये उल्टी साइड पर आपका सीधा हो जाएगा। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और अब हम ये जो हमारा बीच में बारह फंदे का डिजाइन और एक फंदे का गैप है, उसके ये बारह फंदे हम उल्टे बनाएँगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। तो देखिए बारह फंदे हमारे ये उल्टे आ गए हैं। अब जो एक फंदा हमने यहाँ पर गैप का रखा है उसको हम यहाँ पर सीधा बनाएँगे। फिर से बारह फंदे उल्टे बनाएँगे और एक सीधा बनाएँगे। फिर बारह फंदे उल्टे बनाने के बाद लास्ट में दो फंदे बचेंगे तो एक हमारा ये सीधा हो जाएगा और स्टिच को हम उल्टा बुनकर इस सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ इस डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई पर। तीसरी सिलाई पर अब देखिए ये वाले दो फंदे स्टार्टिंग के हम इसके उल्टे बनाएँगे। तो ये देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, एक और ये दो, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा, फिर एक और ये दो, इनको थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। अब ये एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ ले आएँगे और चार फंदे सीधे बनाएँगे तो जाली से फंदा यहाँ पर बढ़ गया है। अब ये देखिए चार फंदे सीधे बनाए, धागे को अपनी तरफ ले आएँगे, ये जो जाली से बना हुआ फंदा है इसको सीधा ही बुन देंगे। अब इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे, बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और दो फंदे का एक फंदा बना देंगे यहाँ पर। तो जो फंदा हमारा दो का एक करने से कम हो गया वो जाली से पहले ही बढ़ गया। अब एक फंदा ये सीधा, अब एक फंदा बीच में गैप का रखा है ये उल्टा आ जाएगा, फिर से यही तेरह फंदे का डिजाइन बनेगा, फिर से एक फंदा इसका गैप का आ जाएगा और ये तेरह फंदे का डिजाइन बनेगा। तो मैं इसे यहाँ तक बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस सिलाई को मैंने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। अब फिर से हमारी ये यहाँ पर आधी डिब्बी बन रही है। तो देखिए इसका एक फंदा ये सीधा बनाएँगे। अब एक और ये दो, इन दो फंदे में देखिए आगे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। अब जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसे भी हम सीधा ही बना देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएँगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे। यहाँ आधी डिब्बी में जो हर बार जाली डलेगी वो ऐसे ही लपेट कर डाली जाएगी। फिर ये एक फंदा हम उल्टा बनाएँगे। ये जो हमने चार फंदे की केबल चलाई है, ये हर छठी सिलाई जो कि इस डिजाइन की पहली सिलाई होगी इधर वाले की, उस पर हमें ये फंदे ट्विस्ट करने होंगे। तो इसकी पहली सिलाई पर हमने फंदे ट्विस्ट किए हैं। अब दूसरी सिलाई जो हमने उल्टी साइड से बनाई उसमें ये फंदे उल्टे बनाए थे और अब तीसरी सिलाई जब आई है तो ये फंदे हम सीधे ही बुन देंगे। फिर इसकी जो पांचवी सिलाई आएगी उस पर हम इसे सीधे बनाएँगे। जब नेक्स्ट बार की इस डिजाइन की स्टार्टिंग होगी तब हमारी ये केबल यहाँ पर ट्विस्ट होगी, तो ऐसे ही सीधे बुन देने हैं।
आगे हम पट्टी के हिसाब से फंदे बनाएँगे। तो सीधी साइड की सिलाई को बनाने के बाद फिर आ जाइए इसकी उल्टी साइड की सिलाई पर। उल्टी साइड पर चार फंदे जो केबल के हैं, ये उल्टे ही बनेंगे। जो एक एक फंदा गैप का है, वो सीधा बनाना है। और फिर हमारी ये जो आधी डिब्बी है, इसके फंदे उल्टे बनेंगे। फिर देखिए, जो गैप का है वो सीधा, फिर बारह फंदे का जो बीच में डिजाइन है, उसके चार उल्टे हो जाएँगे, चार सीधे, चार उल्टे। गैप का फंदा सीधा, ऐसे करते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। अब आ जाइएगा इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को आप एक बार ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनाना है। एक फंदा हम इसका ये उल्टा बनाएँगे जो कि हमारा स्टिच है। फिर इसका जो दूसरा फंदा है इसे भी उल्टा ही बुन देंगे। धागे को पीछे करेंगे एक और ये दो, इन दो फंदे को लूज करेंगे, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो फंदे ये सीधे, धागे को अपनी तरफ ले आएँगे और लपेट कर पहले एक जाली डाल देंगे। अब ये चार फंदे जो हमने उल्टी साइड पर सीधे बना दिए थे, अब ये चार फंदे पांचवी सिलाई पर यहाँ उल्टे बनेंगे। तो ये देखिए, चार उल्टे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ रहे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और ये दो। अब इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएँगे, जो फंदा गैप का है इसे उल्टा बनाएँगे। अब ऐसे ही डिजाइन को रिपीट करते जाएँगे और सिलाई हमारी कंप्लीट हो जाएगी। जो केबल के फंदे हैं इस बार ये हमारे सीधे ही बनेंगे, आगे पट्टी को बुन लेंगे। उल्टी साइड की छठी सिलाई पर जो फंदे जैसे दिखेंगे वैसे बुनकर इसकी छठी सिलाई को भी कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इस डिजाइन की हमारी ये छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पर ये छह सिलाइयाँ बनाकर दिखाई, आपकी स्टार्टिंग यहाँ से ऐसे ही हो जाएगी। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग सेम पहली सिलाई के जैसे कीजिए और यहाँ पर ये जो केबल के चार फंदे हैं इस सिलाई पर इनको ट्विस्ट कर दीजिए। तो इन्हीं सिलाइयों को आगे आगे रिपीट करते जाइए और इस पार्ट को पूरा करते जाइएगा। अब आ जाइएगा इसका राइट साइड का जो पार्ट है, क्योंकि लेफ्ट में मैंने आपको बता दिया है, अब मैं आपको इसके राइट पार्ट में बताऊंगी। डिजाइन हमारा बिल्कुल सेम तरीके से सेट होगा, सिर्फ अंतर इतना आएगा कि इसमें हमने डिजाइन को यहाँ से बुनना शुरू किया और यहाँ लास्ट में हमारी ये केबल आ गई। लेकिन अब इस पार्ट में जो इसका राइट पार्ट है इसमें बनाएंगे तो पहले बटन पट्टी बनानी होगी, फिर हमें यही सेम चार फंदे की यहाँ केबल बनानी होगी। जैसे यहाँ पर आधी डिब्बी बनाई, फिर हम यहाँ पर ये आधी डिब्बी बनाएंगे तो दोनों हमारे जो ये पार्ट बनेंगे बिल्कुल एक जैसे बनेंगे। तो इसके राइट साइड के पार्ट की आपको मैं एक सिलाई बनाकर दिखाऊंगी, आगे तो आपको डिजाइन के हिसाब से सेम रिपीट करनी होंगी। तो इस पूरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि इसमें डिजाइन को कैसे एडजस्ट करना है। तो ये जो हमारे पट्टी वाले फंदे हैं इनको मैं बना लेती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, जब आपके ये पट्टी के फंदे बन जाएँगे तब जैसे हमारा यहाँ पर डिजाइन सेट हुआ है ऐसे ही हम यहाँ पर करेंगे। तो सबसे पहले हम चार फंदे की केबल को ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए दो और दो, ये जो चार फंदे हैं इन दो को छोड़ देंगे। ऊपर की साइड से इन दो फंदे में हम इस तरह से सिलाई को डाल लेंगे। आगे वाले दो फंदे को उतारेंगे और पीछे से सिलाई पर इनको पहले डाल देंगे और ये वाले जो दो फंदे हैं इनको यहाँ पलट के इसके आगे डाल देंगे और डालने के बाद फिर हम ये चार फंदे सीधे बना देंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। एक बार जब हम फंदे ट्विस्ट करते हैं तो थोड़े से टाइट हो जाते हैं। और ये देखिए चार, तो चार फंदे की हमारी ये केबल यहाँ पर ट्विस्ट हो गई है। अब जैसे यहाँ पर एक फंदा उल्टा था ठीक वैसे ही हम यहाँ पर एक फंदा उल्टा बना देंगे। अब देखिए ये जो आधी डिब्बी है अब हम ये बनाएँगे। तो धागा अपनी तरफ रहे, इस फंदे को लेंगे, पलट के सीधा कर देंगे। बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और धागा अपनी तरफ रहे और बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो जो फंदा यहाँ घटाया वो जाली से बढ़ा दिया और अब ये दो फंदे हम यहाँ सीधे बनाएँगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए आधी डिब्बी यहाँ सेट हो गई है और आगे हम अपने डिजाइन को जैसे तेरह फंदे पर बना रहे थे वैसे ही सेट करेंगे। एक फंदा ये उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे और अब देखिए हम अपनी ये वाली जो इतनी डिब्बी है ये बनाएँगे। तो दो फंदे सीधे, एक और ये दो, इन दो फंदे को हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और चार फंदे सीधे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। बैक साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ रहे और दो का एक कर दीजिए तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। अब दो फंदे ये सीधे, एक और ये दो। अब फिर से देखिए ये जो हमने तेरह फंदे का डिजाइन बनाया इसी को हम फिर से रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे को लूज करेंगे और आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ ले आएँगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर दो फंदे सीधे बनाएँगे, अब तेरह फंदे का डिजाइन कंप्लीट हो गया, फिर से तेरह फंदे का डिजाइन बनाना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, अब धागा पीछे और दो फंदे ये सीधे बनाएंगे। दो फंदे को थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ और चार फंदे ये सीधे। देखिए चार फंदे हम सीधे बनाएंगे। उसके बाद धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को इस तरह से पलट देंगे, धागा अपनी तरफ रहे और बैक साइड से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक कर देंगे, दो फंदे ये सीधे। अब इस तरह से आपका ये डिजाइन इस वाले पार्ट में भी सेट हो जाएगा। लास्ट के दो फंदे होंगे, इनको उल्टा ही बुन दीजिए। अब उल्टी साइड पर जो फंदे इस साइड पर उल्टे हैं वो इस साइड पर सीधे बनाइए, जो यहाँ पर सीधे होंगे वो वहाँ पर उल्टे बनेंगे और ये वाली जो केबल के फंदे हैं ये उल्टे बनाए जाएंगे। नेक्स्ट बार जब ये जो छह सिलाइयों का डिजाइन है इसकी स्टार्टिंग हो गई तो ये केबल हमारी यहाँ ट्विस्ट हो जाएगी। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, इसके Leftऔर राइट मैंने दोनों पार्ट में इस केबल के साथ इस डिजाइन को सेट करके दिखाया है कि जो हमारे पचास फंदे बचेंगे पट्टी के बाद उसमें हम दोनों पार्ट में डिजाइन को कैसे सेट करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए और इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसमें पॉकेट लगाना बताऊंगी। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you.